प्रव्लम जरूर आई थी क्लच प्लेट की जो प्लेट इसकी टूटी निकली वह की वह इस गाड़ी की समस्या है तो मेरे एक फ्रेंड पर भी है उसका भी यह है तो वहीं से कोई समस्य काफी दिनों से वीडियो नहीं आ रही थी लेकिन आज बहुत अच्छी वीडियो आपके ला रहा हूं तो आप देख सकते हैं सामने दो स्कॉर्प्यों खड़ी है यह जो कि फर्स्ट बुकिंग फर्स्ट दे को ली गई थी चप्वी सेप्टेमबर को लिए इसको अल्मोस्ट एक महीना एक साल हो गया है और मेरी आपको पता ही है कि यह जानेंगे यह जो गाड़ी जिसकी है वो मेरा फ्रेंड है उसको वीडियो मे अच्छी है क्या चीज बुरी है टॉप मोडल अच्छा है जैट सिक्स अच्छा है क्या प्रिफर करना चाहिए और कौन सी गाड़ी अगर आपको आप इस टाइम भी अगर स्कॉर्प्यों कंसीडर कर रहें तो आपको वह लेनी चाहिए या फिर कहीं और हैरियर और इन पर करना चाहिए जो कि नई गाड़ी आ चुकी है अभी मार्केट में या फिर आने वाली है तो आपको देखने से पता चल गया होगा है तो इनके जो उनर्शिप रिवीव है देख लेते हैं अपन कितना चल गई है अभी तक है आप देख सकते हैं और मुस्ट 14,000 किलोमेटर च कराने कराई कोई जरूवत भी नहीं है सारी है है इसमें जो चाहिए होती है आपने जाए सबसे बुरी बात है कि वह मिली नहीं रही है हाँ तो इस वचे से मैंने भी जैडेटल उसी टाम पे ली थी शुरुआत में शुरुआती दिनों में और वाकी है कि कि अपने अपने यूस के साब से अगर सारी चीजे चाहिए फुली लोड़ेड चाहिए तो अधरवाइस सारी चीज फिर आफ्टर मार्केट तो मिलती है इस रूसी तो पहली सर्विस पर आपकी हजार पर हुई होगी हजार पर उसके बाद तो अब तक कुछ गाड़ी ने पै तो आप तो सौफ्ट एंड चलाते हैं यहादा चलाते नहीं नहीं सिंगल एंडी चलती है वाकी वह इस गाड़ी की समस्या है तो और एक फ्रेंड पर भी है उसका भी यही से माल हुआ उसका भी जम्मू बहुए तो वहां पर उसकी भी उसकी प्लेट फेल होई तो उसका र कि समस्य तो हो सकता है उख है आप ने पहली पहली बहली है तो रिकत्रें रहती है वह मैं को वह खांथ तो इन्हों अग्यस है अच्छी बात है और ऑबरेटपे में तो यह 12 में करते क्या हुआ दसेजार के बाद जरूर इसकी वह बढ़ गई थी दसेजार के बाद जरूर तो चौदा तक हाइवें पंदरा तक दे रही है तो मोर दें सफीशेंट अपन निकाल नहीं सकते पंदरा चलाने के लिए फिर उस पंदरा के लिए सब्सक्राइब चलाते रहो इस अब जरूर अब जरूर इसे दिक्कत रहती है कर दो एक बार आया था जो सर्विस के बाद सर्विस के तुरंट बाद आ गया था बाकि वह उन्होंने फिर लैप्टॉप से सही कर दिया उसमें अच्छा और आपने बताया था कि पीछे से जाड़ी के आपका एक्सीड़न हो मेरे साब से इसके अलावा कोई बेटर ऑप्शन है और वाइस फिर तुम जंप करोंगे पचास लाग तक गया होगे फॉर्चुनर आईगे बागी इस रेट में तो यही ऑप्शन है तो बैस्ट है सब तरीके से इस लगी आपको मेरे कुछ उतना कुछ खास नहीं लगी सर् इसमें कुछ सर्विस में कुछ होना भी नहीं है वही इंजान ओयल फिल्टर बगेरा है वह तो अभी नॉर्मली हो रहे हैं बाकी आगे चल के पता चलेगी अब जैसे जैसे में लोगों ने कैमरा कंपनी से लगा रहा है ठीक है लेकिन कई-कई जगे पर क्या है कैमरा की ड्रीटर्राइशन नहीं कहीं पर कोई साथ मांग रहा कर दस मांग और अच्छे से लगा भी नहीं पा रहे हैं लोग जब आप खुझे इंस्टॉल कर रहे हैं लोग बिलीव करेंगे लेकर आपके-जेक्षियं मार्केश से भी अच्छा रिस्पंस नहीं है आँका देख र चलाने में सेम है तो इस गाड़ी और को भी इस लाक में लेने चाहिए थोड़ा बुछ करके उस पर जाए नहीं यह सब सेम अंबर भी पावर भी सेम है थोड़ा बहुत जो भी आप आफटर मार्केट भी करा सकते हो पांच लाग बहुत हो जाते हैं गाड़ी के पांच अब साथISH चीज बाट करा सकते एप सब चीज तो हैं सिर्पिंट्रेश घर वो होदा रंत बि Abb감 कर वह और उसमेजे काम नहीं करते से बंडल निलेटाट। तो गाइस डाउट आपके सारे क्लियर हो गए होंगे जैट सेग जैट एल और जो भी है वो पहले भी हमने क्लियर कर दिया लेकिन अब जो ओनर्शिप है जो ओनर से को लगनी पारा है जैसे कि फॉग लेंज कंपनी में नहीं लग रहे अगर आपका जाता बजट है तो आप जैट इटेल पर जा सकते हैं जैसे कि मैंने भी अभी फॉग लेंब लगवाए थे लिए उसकी वीडियो में नहीं मना पाया लेकिन अगर आपका बजट करना ही पड़ेगा काफी काफी लुग होते हैं वह अपने आफ्रमार्क गाड़ी को नहीं चड़वाते उनके लिए Z6 बिल्कुλ नहीं मैं बिल्कुल मना कर देता हूं ब्र जैसे गाड़ी मिली है आपको वैसी ही आप गाड़ी चलाएं ठीक है तो फिर से विवार